नमस्कार फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका मेरे YouTube channel let's learn and share पे और मैं हूँ आपकी फ्रेंड श्वेता। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि कुछ बच्चों को रीडिंग करने में प्रॉब्लम होती है, स्पेशली उन बच्चों को जो यूकेजी से फर्स्ट में आते हैं, नर्सरी से फर्स्ट में आते हैं, क्योंकि उन्हें उस लेवल पे फोनिक सिखाया जाता है और फोनिक के अकॉर्डिंग उन्हें रीडिंग कराई जाती है। तो वो four letter words, three letter words, ब अ क के अकॉर्डिंग रीड कर पाते हैं, बट जैसे ही वो फर्स्ट ग्रेड में आते हैं तो उन्हें सेंटेंस रीड करना पड़ता है, आंसर्स रीड करने पड़ते हैं, जो उनके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाते हैं, जो हर बच्चों के साथ होते हैं। बट मैं आज आपके साथ एक ऐसा सीक्रेट share करने वाली हूँ जिससे आप अपने बच्चों को बहुत ही आराम से रीडिंग करा सकते हो और हाँ, उनमें वो रीडिंग, वो रीडिंग करने के बाद confidence लेवल भी बढ़ेगा। अब मैं आपको वो सीक्रेट बताती हूँ कि जैसे हम बच्चों को रीडिंग कराना स्टार्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इसमें कुछ वर्ड्स कॉमन होते हैं, जैसे कि यहाँ पे इज है, इज, इज, देयर। तो ये जो कुछ कॉमन वर्ड्स है जैसे एन ओ नो, इज फिर से आ चुका है, एन ओ नो फिर से आ चुका है, देयर फिर से आ चुका है, अ फिर से आ चुका है। ये कुछ कॉमन वर्ड्स है जो हमें बच्चे को पहले से ही समझाने पड़ते हैं, क्योंकि देखो क्या होता है कि फोनिक के अकॉर्डिंग वो बाकी वर्ड्स तो रीड कर पाता है, बट ऐसे कुछ वर्ड्स है जिसे उसे समझना पड़ेगा, क्योंकि वो वर्ड्स रिपीट होते हैं। तो वो रिपीट होने के कारण वो हर जगह आते हैं। जब भी वो कोई भी रीडिंग करता है, चाहे वो इंग्लिश की रीडिंग कर रहा हो या ईवीएस की रीडिंग कर रहा हो, इनफैक्ट कोई भी रीडिंग में ये सारे वर्ड्स कॉमन आते हैं, जैसे अगेन हो गया, ऑलवेज हो गया, नॉट हो गया, फॉर हो गया, श्योर हो गया, ये सारे वर्ड्स कॉमन है। जैसे यहाँ पे फिर से आप देख सकते हो व्हाट, व्हाट, जैसे डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चन है, व्हाट, वाई, वेयर, ये सारे कॉमन वर्ड्स है, तो ये हर जगह आएगी। तो ये हमें बच्चों को याद कराना है, ये हमें बच्चों को समझाना है कि ये जब भी आएगा तो इसे आपको यही कहना है। जैसे अगर आपने कहीं पे व्हाट देखा है, सॉरी स्क्रीन मेरी थोड़ी दिख नहीं रही है, जैसे अगर आपने कहीं पे व्हाट देखा है तो आपको व्हाट ही बोलना है। अगर आपने कहीं पे देयर देखा है तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं देयर, ये वर्ड हर जगह रिपीट हो रहा है, तो ये वर्ड हर जगह एक जैसा ही होगा। विल, यू, प्लीज. तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, एक पेज पर सारे वर्ड्स लिख सकते हैं, लिख सकते हैं अल्फाबेट के अकॉर्डिंग। जैसे ए से जो वर्ड्स आते हैं अगेन, ऑलवेज, ये सारे लिख सकते हैं। डब्ल्यू एच सारे क्वेश्चंस लिख सकते हैं, W H what, where, why, क्योंकि ये सारे कॉमन वर्ड्स है तो बच्चे को ये सब वर्ड्स अगर आपने याद करा दिया तो जब वो रीड करेगा तो ये वर्ड आएगा तो वो देखते ही बोल देगा कि जैसे यहाँ पे विल है, अगर आपने उसे बता दिया कि बेटा ये हर जगह विल ही होगा तो वो जैसे ही देखेगा तो वो व ई ल नहीं बोलेगा, वो सीधा बोलेगा विल यू. तो इस तरह छोटे छोटे वर्ड्स ज्वाइन करके वो वर्ड्स रीड करना समझ जाएगा और इससे उसका confidence भी बढ़ेगा। अब यहाँ पर as a parents, as a mother और एज अ टीचर आपको क्या चीज का ध्यान रखना है कि जब आप अपने बच्चों की रीडिंग करा रहे हैं ना तो आपको उन्हें एंकरेज करना है, आपको उन्हें डीमोटिवेट नहीं करना। क्योंकि कुछ पेरेंट्स और कुछ teachers क्या करती है, जैसे ही बच्चा रीड करता है और गलत रीड करता है तो वो उन्हें डांट कर बिठा देती है। तो बच्चों का इसमें ना confidence लेवल लो हो जाता है और नेक्स्ट टाइम वो रीड करने से डरता है। हमें ये नहीं करना, हमें उन्हें एंकरेज करना कि बेटा रीड करो, कोई नहीं, धीरे धीरे रीड करो, बट रीड करो। आपको क्या करना है, अगर आप घर पे उसे रीडिंग की प्रैक्टिस करा रहे हो, डेली एक छोटा पैराग्राफ आप उसे रोज थोड़ी थोड़ी देर पंद्रह मिनट के लिए रीड करवाए। अगर आप पंद्रह पंद्रह मिनट डेली रीड करवाओगे और ये कॉमन वर्ड्स वो रोज देखेगा कि हाँ ये कॉमन वर्ड्स आ रहे हैं और इन्हें रोज मैं एक ही चीज बोल रहा हूँ, तो वो खुद ही समझ जाएगा और उसे फिर जब वो वर्ड आएंगे वो खुद रीड कर पाएगा। तो ये तरीके आप आजमा सकते हैं अपने बच्चों की रीडिंग के confidence को हाई करने का। इससे आपके बच्चे का Reading Confidence बहुत हाई जाएगा और वो इतनी आराम से रीड कर पाएगा कि आप भी सोचेंगे कि मेरा बच्चा इतना आराम से रीड कैसे करने लग गया है। चलिए, उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और subscribe कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.